फरवरी का अंत हो रहा है और मार्च में हम लोग घुस रहे हैं और इस फरवरी को हमने देखा है कि गर्मी ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है। मेरे कैमरामैन साहब ने तो मेरा कोट भी उतरवा दिया, कह रहे सर गर्मी के ऊपर में डिस्कशन कर रहे हैं तो करेक्ट मैसेज जाना चाहिए। एंड यस, अब ये जानना बहुत जरूरी है क्योंकि गर्मियों के दिन में हम हेल्दी कैसे रहें और हंसते खिलखिलाते कैसे रहें। क्यों? क्योंकि गर्मी के समय में ना जाने कितने लोगों को हीट स्ट्रोक होता है और ना जाने कितने लोग आईसीयू पहुंच जाते हैं। गर्मियों के दिनों में हमको क्या-क्या करना चाहिए, क्या-क्या नहीं करना चाहिए, आइए इसके बारे में बात करें। नंबर वन, जो आप कपड़े पहनते हैं उनको लाइट कलर का रखिए। ये जो शर्ट आप देख रहे हैं, जितना लाइट कलर करेंगे तो वो आपके किसी भी रंग को वो रिफ्लेक्ट कर देते हैं। डार्क कलर जो शर्ट्स होते हैं या ड्रेसेस होते हैं वो अपने अंदर में गर्मी को सोख लेते हैं। इसी गर्मी के समय में वाइट नहीं तो लाइट कलर के शर्ट्स या परिधान पहने, ये मेरी सबसे पहली एडवाइस है। धीमे धीमे जब टेम्परेचर बढ़ रहा है तो आपको अपने शेड्यूल को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। सुबह जल्दी उठने की आदत आपके लिए बहुत अच्छी है एंड 12 से 4 के बीच आप अगर sunlight पे नहीं निकलेंगे तो that is good for you, क्योंकि यस, गर्मी के समय में 12 से 3 या 12 से 4 के आसपास सीधी धूप पड़ती है जो कि आपके शरीर से हर एक तरीके के तरल पदार्थ को या फिर वाटर को सोख लेती है और उस वाटर के साथ साथ आपका नमक और शुगर ये दोनों भी कम हो जाता है। इसलिए गर्मी के समय आपको हर जगह अपने साथ एक वाटर बॉटल लेके चलनी है। आजकल आपने देखा होगा ना, हमारे यहाँ में टूरिस्ट भी बहुत आते हैं, टूरिस्ट के हाथ में कुछ हो ना हो एक वाटर बॉटल जरूरी होती है। तो इसीलिए let's learn something good from our friends and आप और हम जब कहीं भी, भी जाएं और अपने हाथ में वाटर बॉटल को रखें और वाटर बॉटल में हल्का सा नमक और हल्का सा मिठास भी डाल दें। ओ आर एस आपको पता है ना, उसका टेस्ट कैसा होना चाहिए, जैसे कि आपके आंसुओं का टेस्ट हो। तो इसी तरीके से आप अपने आप को हेल्दी, हैप्पी एंड स्माइलिंग रख सकते हैं गर्मियों में। मेरे को Diabetes है, Diabetes में मेरे को क्या ख्याल रखना चाहिए, इसका जवाब मैं आपको देना चाहूंगा कि आपको अपनी sugar time by time check करते रहना चाहिए। Diabetes में दो चीजें होती हैं, या तो शुगर बहुत डाउन हो जाती है, बहुत बढ़ जाती है, दोनों ही अच्छी नहीं है। इसीलिए मैं हर किसी को बताता रहता हूं कि diabetics should never fast and never feast, and strict fasting तो strictly no no. Diabetic patients को, मधुमेह के, अ, मरीजों को यह जरूरी है कि वो हर 4 से 6 घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहें, कहते हैं ना साहब, चूंगते रहें। इसीलिए आपकी बॉडी की ये ज़रूरत है, इसको आपको समझना चाहिए। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो अपने, शुगर को टेस्ट कर लीजिए। जितना ज़्यादा आप शुगर टेस्ट करेंगे उतना आप हेल्दी रहेंगे। सौ साल की ज़िंदगी के लिए सौ बार शुगर टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। साल में सौ बार मतलब हफ़्ते में दो बार। कभी भी कुछ भी सिम्टम्स हैं आपको, सर्दी, जुकाम, खांसी, चक्कर, अनईजीनेस, सबसे पहली चीज़ आपको चेक करनी चाहिए अपना शुगर और अपना ब्लड प्रेशर। इसीलिए अगर आपके घर में आपके मम्मी पापा को या भाई बहन को या हस्बैंड या वाइफ को Diabetes है तो मेक श्योर कि घर में एक ग्लूकोमीटर होना चाहिए जो कि काम करता हो और आपके पास ब्लड प्रेशर की मशीन होनी चाहिए। कौन सी मशीन ले, कौन सी शुगर की इंस्ट्रूमेंट ले साहब जो इजीली अवेलेबल हो और जो कि इंडियन मेड हो। मेक श्योर कि सस्ते के चक्कर में आप गलत चीज़ ना लें, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीज़ें अवेलेबल है। पर्सनली बोलूँगा कोई द्वेष भाव नहीं है, चाइना प्रोडक्ट से जितना दूर रहेंगे आपके लिए अच्छा रहेगा। इसीलिए इस समर्स में आपको और मेरे को दो चार बातों का और ध्यान रखना है। क्या आपको हार्ट की बीमारी है या किडनी की बीमारी है तो आपका जो वाटर कंजम्पशन है वो थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड होता है। किडनी पेशेंट यूजुअली एक लीटर से ज़्यादा पानी नहीं पीते हैं, तो इसलिए आपको ज़्यादा धूप में निकलेंगे तो डिहाइड्रेशन हो जाएगा। गर्मियों के मौसम में हर किसी का मन होता है साहब मैंगोज हैं और भी ना जाने कितना जलजीरा है, हमको मन करता है लस्सी पिए। क्या आप और मैं पी सकते हैं? साहब मेरा भी बहुत जी मचलता है, कभी-कभी रोक नहीं पाता तो ले लेता हूँ, लेकिन यस, घर में बने हुए पेय पदार्थ बहुत अच्छे हैं। इसीलिए अपनी मम्मी से या अपनी बहन से या खुद घर में बनवा करके आप ले सकते हैं। बाहर के अवेलेबल प्रोडक्ट्स में थोड़ा सा इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, थोड़ा नहीं साहब, ज़्यादा ही इन्फेक्शन होता है। E coli infection, typhoid, hepatitis A और भी ना जाने क्या क्या। और आप नहीं चाहेंगे कि इस अच्छी सी गर्मियों में आप हॉस्पिटल में एडमिशन जैसी कंडीशन में पहुंचे। टेक माय वर्ड्स, मैं हर आए दिन किसी ना किसी पेशेंट को एडमिट करता हूं। घर के माँ के बने हुए ड्रिंक्स एक्सीलेंट होते हैं। एंड घर में आ, माँ के बनाए हुए ड्रिंक्स एक्सीलेंट क्यों होते हैं, खाना एक्सीलेंट क्यों होता है? क्योंकि बाहर का तो कमर्शियल प्रोडक्ट आता है, लेकिन माँ जब भी खाना बनाती है तो उसमें अपना आशीर्वाद ज़रूर मिलाती है। इसीलिए आप घर में खुद उनके साथ जुड़ करके ड्रिंक्स को बनाने की आदत डाल लीजिए कि कैसे जलपान बनाएं, जलजीरा बनाएं या लस्सी बनाएं। डेफिनेटली फ्रूट्स आप ले सकते हैं अगर आपको Diabetes है, लेकिन लिमिटेड मात्रा में। क्या मैं मैंगो ले सकता हूँ या केला ले सकता हूँ, वाटरमेलन ले सकता हूँ? आंसर इज येस, अगर आपका शुगर कंट्रोल है तो पहले आप अपना H B A one C, fasting blood sugar, P L B S check करिए। अगर ये टू हंड्रेड से टू हंड्रेड के बीच में है तो ज़रूर ले सकते हैं। लेकिन अगर आप किडनी के पेशेंट हैं तो आपको ज़्यादा मीठा या फ्रूट से पोटाशियम बढ़ने की पॉसिबिलिटी है, तो आपको अपने डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करना बहुत ज़रूरी है। इन गर्मियों में आइए हम एक दूसरे को इस मैसेज को फॉरवर्ड करके हेल्दी हैप्पी स्माइलिंग रहने का एक संदेश दें, क्योंकि आप और मेरा हेल्दी रहना आने वाले दिनों में वोटिंग करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो गई है या होने वाली है तो मैं चाहूंगा कि आप अपने आप को वोटर रजिस्ट्रेशन करवा करके आने वाले दिनों में इलेक्शंस के लिए तैयार रहे, क्योंकि आपका एक एक वोट बहुत कीमती है और आपका एक एक शेयर बहुत कीमती है। इसीलिए don't forget to share our video. आप और हम ही तो इंडिया हैं और इस, इस इंडिया को हमको अपने वोट के द्वारा मजबूत करना है। आने वाले गर्मियों में इसी मैसेज को हम शेयर करके अपने समाज को, अपने देश को और अपने इंडिया को मजबूत करेंगे। May God bless you all. For any doubts, I am available at 8106127475 at Apollo Hospital, Secunderabad और at Ethan's Clinic, Garden Towers, Masab Tank, या फिर Live Life Clinics, Gachibowli. Make sure you put all your doubts on your uh, the comment section. And healthy, happy and smiling रहने के लिए swine flu vaccination, hepatitis A vaccination, typhoid vaccination न लेना भूलें। ये बहुत ज़रूरी है अगर आपको Diabetes है और अगर आप हेल्दी हैप्पी स्माइलिंग रहना चाहते हैं। इसलिए कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट लिखना मत भूलिए। Bye bye.